नमस्कार साथियों, आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ऑनलाइन शिक्षण में आपका स्वागत एवं अभिनंदन। आइए आज हम गुप्त वंश के पश्चात के शासकों के बारे में पढ़ते हैं। सर्वप्रथम गुप्त वंश के बाद में क्षेत्रीय शासन वर्धन वंश, जिसको पुष्यभूति वंश भी कहते हैं, के बारे में पढ़ते हैं। 600 ईस्वी में दिल्ली के पास थानेश्वर में पुष्यभूति नामक व्यक्ति द्वारा वर्धन वंश प्रारंभ किया गया। पुष्यभूति शिव भक्त था। इस वंश में तीन प्रमुख राजा हुए, प्रभाकर वर्धन तथा उसके दो पुत्र राज्यवर्धन तथा हर्षवर्धन। प्रभाकर वर्धन की मृत्यु के बाद उसका पुत्र राज्यवर्धन शासक बना, जो कि युद्धों में व्यस्त रहता था। बंगाल के गौड़ शासक शशांक द्वारा 606 ईस्वी में राज्यवर्धन का वध कर दिया गया तथा राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में हर्षवर्धन शासक बना, जो कि राज्यवर्धन का छोटा भाई था। हर्ष का शासनकाल 600 से छह ईस्वी तक रहा, जो कि कुल 40 वर्ष था। सम्राट हर्ष की मृत्यु निसंतान हुई, अर्थात उसके कोई पुत्र नहीं था। अतः इसके साथ ही वर्धन वंश समाप्त हो जाता है। जब सम्राट हर्ष ने शासन भार ग्रहण किया, उस समय की स्थिति, अर्थात सम्राट हर्ष के राज्य अभिषेक के समय की स्थिति संकटपूर्ण थी। बंगाल के शशांक द्वारा भाई राज्यवर्धन का वध कर दिया गया। हर्ष की छोटी बहन राजश्री प्राण रक्षा हेतु जंगल में चली गई, जिसको हर्ष ने बड़ी मेहनत से ढूंढ निकाला।
तथा कामरूप के राजा भास्कर वर्मा से संधि कर शशांक के विरुद्ध सेना भेजी। 620 ईस्वी में चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय की सेना ने नर्मदा नदी के तट के पीछे तक हर्ष की सेनाओं को धकेल दिया। हर्ष के साम्राज्य की सीमाएँ। उत्तर में हिम आच्छादित पर्वतों से लेकर दक्षिण में नर्मदा नदी के तट तक तथा पूर्व में गंजाम से पश्चिम में वल्लभी तक विस्तृत थी। हर्ष ने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया तथा राजाधिराज की उपाधि धारण की। हर्ष सूर्य का उपासक था। हर्ष का महायान बौद्ध संप्रदाय की ओर झुकाव था। बौद्ध धर्म के दो प्रमुख संप्रदाय है, महायान और हीनयान। सम्राट हर्ष महायान संप्रदाय की ओर अधिक झुकाव रखते थे। सम्राट हर्ष प्रत्येक पाँचवें वर्ष प्रयाग महोत्सव का आयोजन करते थे गंगा यमुना के संगम पर। यह एक दान महोत्सव था। इसमें सम्राट हर्ष एक वर्ष के अंदर सॉरी पिछले पाँच वर्ष में जितना भी धन राजकोष में जमा किया है, वह दान कर देता था। कहा जाता है कि सम्राट हर्ष दान में इतना प्रसिद्ध था कि इनके समान कोई था नहीं। हर्ष के बारे में कहा जाता है कि हर्ष अपने राजकोष को पूरा दान दे देता था तथा अपने कपड़े भी दान कर देता था। अंत में अपनी बहन से मांग करके कपड़े प्राप्त करता था। इतना हर्ष दानी था। हर्ष के शासनकाल में चीनी यात्री ह्वेनसांग भी भारत आया। वह उसने छठे दान महोत्सव में शामिल हुआ। इस प्रकार वर्धन वंश के बाद में दूसरा वंश आता है पाल वंश। पाल वंश का उद्गम बंगाल में 750 ईस्वी में गोपाल नामक व्यक्ति से माना जाता है, अर्थात गोपाल को पाल वंश का संस्थापक माना जाता है। इस वंश का द्वितीय शासक एवं वंश का सबसे महान शासक धर्मपाल था, जिसने अपना साम्राज्य कन्नौज तक बढ़ाया।
तथा राष्ट्रकूटों तथा प्रतिहारों से त्रिकोणीय संघर्ष से अपने राज्य की सुरक्षा की। धर्मपाल के बाद उसका पुत्र व उत्तराधिकारी देवपाल शासक बना, जिसने अपनी राजधानी पाटलिपुत्र से बंगाल बदल दी। इसकी राजसभा या दरबार में सुमात्रा के राजा बालपुत्र देव का दूत आया था। देवपाल 810 से 850 ईस्वी तक इनका शासनकाल रहा। इनके बाद के पाल राजा निर्बल थे। इनकी निर्बलता का फायदा उठाकर गुर्जर प्रतिहारों ने पाल राज्य पर आक्रमण कर दिया व पालों की शक्ति को कमज़ोर कर दिया। इस वंश के नौवें शासक महिपाल प्रथम के समय राजेंद्र चोल, जो चोल वंश का प्रसिद्ध शासक था, ने आक्रमण कर दिया। इनका आक्रमण एक हज़ार तेईस में ईस्वी में हुआ तथा राजेंद्र चोल ने गंगा नदी के आसपास के प्रदेश जीत लिए। 1200 ईस्वी तक पाल वंश की शक्ति समाप्त हो गई। पाल वंश के शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। इनके शासनकाल में बौद्ध शिक्षा केंद्रों में उन्नति हुई। नालंदा तथा विक्रमशिला महाविहारों को संरक्षण प्रदान किया। इनके शासनकाल में बुद्ध शिक्षा केंद्र में उन्नति हुई। बुद्ध की जगह बौद्ध पढ़ेंगे। नालंदा तथा विक्रमशिला महाविहारों को संरक्षण प्रदान किया। यहाँ महाविहार पढ़ेंगे, महावीर यारों की जगह महाविहार। इनके शासनकाल में बौद्ध भिक्षु अतिशा तिब्बत गया तथा धर्म प्रचार किया। पाल शासक कला और वास्तुकला के प्रेमी थे। इन्होंने धीमान तथा विटपाल जैसे शिल्पियों को संरक्षण प्रदान किया।
पाल वंश के समय दीनापुर के पास एक जलाशय का निर्माण किया गया। इनके बाद में अगला वंश होता है राष्ट्रकूट वंश। इसकी स्थापना दंती दुर्ग द्वारा 736 ईस्वी में नासिक में की गई तथा नासिक को ही राजधानी बनाया। इस वंश में कुल चौदह शासक हुए। दंती दुर्ग वातापी के चालुक्यों का सामंत था, पहले स्वतंत्र शासक नहीं था। तथा इसने अर्थात दंती दुर्ग ने अंतिम चालुक्य शासक कीर्तिवर्मा द्वितीय को हराकर राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की। दंती दुर्ग को राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक माना जाता है। इस वंश के कृष्ण प्रथम ने एलोरा के कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण करवाया। इसी वंश के अन्य शासक ध्रुव ने गुर्जर प्रतिहार शासक वत्सराज को हराया। गोविंद तृतीय ने गुर्जर प्रतिहार शासक नागभट द्वितीय व पाल वंश के शासक धर्मपाल को हराया तथा साम्राज्य मालव प्रदेश से कांची तक विस्तृत किया। अमोघवर्ष एक शांति प्रिय शासक था, जिसने कुल चौसठ वर्ष तक शासन किया तथा मालखेत या मान्यखेत को राजधानी बनाया। अरबी यात्री सुलेमान ने इनकी गणना तत्कालीन विश्व के चार शक्तिशाली शासकों में की थी। अमोघ वर्ष की गणना अरबी यात्री सुलेमान ने तत्कालीन विश्व के चार शक्तिशाली शासकों में की थी। कृष्ण तृतीय व इंद्र द्वितीय ने कनौज के महिपाल को पराजित कर भागने को विवश किया। कृष्ण तृतीय के समय ही दक्षिण के चोल शासकों से इनका संघर्ष प्रारंभ हो गया था। राष्ट्रकूटों का पराभव अर्थात इनका तिरस्कार या नाश कल्याणी के चालुक्यों द्वारा किया गया। पराभव शब्द का अर्थ होता है तिरस्कार करना, नाश करना, शक्ति कमज़ोर करना। चालुक्य शासक तैलप अपने नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में इस वंश के करक द्वितीय को पराजित कर मान्यखेत को जीत लिया।
राष्ट्रकूट शासक वैदिक धर्म के संरक्षक थे। इन्होंने भव्य मंदिरों का निर्माण करवाया। कन्नड़, संस्कृत व कन्नड़ साहित्य के पोषक थे। इनको इन्होंने संरक्षण प्रदान किया। अरबों द्वारा इस वंश के शासकों को बलरा या बलराज के नाम से संबोधित किया। अरबों ने राष्ट्रकूट वंश के शासकों को बलरा या बलराज कहा था। इसके बाद में शेष हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे।